डिसीज़न लेने के बाद काफ़ी ज़्यादा डिसअपॉइंट जो है सना मकबूल और विशाल लग रहे हैं। इनको जो है अरमान मलिक को हेड ऑफ the house बनाना ही नहीं था, कैप्टन बनाना ही नहीं था, जो कि लगातार मैं आप लोगों को बता ही रही हूँ। सना मकबूल जो है अंत तक उसी डिसीज़न पे जो है अटकी रही, पर आखिरकार अगर मेजॉरिटी में जाए तो मेजॉरिटी भी अगर देखे तो ज़्यादातर जो है पलड़ा भारी जो है अरमान की तरफ था, यानी कि राशन की तरफ था। अगर राशन घर में नहीं आएगा तो आखिरकार फिर क्या होगा, सब लोग भूखे मरेंगे। और बिग बॉस ने जो एक बार चीज़ बोल दी तो बिग बॉस जो है उसके ऊपर एकदम डटे रहते हैं। इसी चीज़ के बारे में जो है विशाल के साथ लवकेश बाहर बात करते हुए भी नजर आए कि भाई तुझे क्या लगता है कि एक बार बिग बॉस ने बोल दिया तो क्या वो दोबारा दोबारा से राशन को लेके टास्क देंगे? नहीं देंगे। उन्होंने एक बार बोल दिया है कि अगर आप अरमान मलिक को नहीं बनाना चाहते हैं हेड ऑफ हाउस तो आपको राशन नहीं मिलेगा, तो हमें सफ़र करना पड़ता, राशन नहीं मिलता, तो वो नहीं मानते हैं, वो डटे रहते हैं। तो इस चीज़ के बीच में ही जो है सना मकबूल काफ़ी ज़्यादा निराश होती है और बोलती है कि मैं काफ़ी ज़्यादा डिसअपॉइंट हूँ। तो विशाल समझाने की कोशिश करता है कि तू क्या भाई, मैं भी हूँ। तो सना मकबूल का कहना यह है कि तू वहाँ पर तो बदल गया था, तू तो वहाँ पर अरमान को बोलने लग गया कि तुझे बनाएंगे पर तू फेयर रहेगा, ये बात बोल। तो उसने जब बोला कि हाँ मैं फेयर रहूँगा, तब तूने भी बोल दिया और शिवानी ने भी बोल दिया। तो वहाँ पर ये सब बातें हो रही हैं, पर विशाल का कहना ये है कि मैं ये चीज़ चाहता था कि ये लोग जैसे डटे रहे कि हाँ हमें तो अरमान को ही बनाना है, तो हम भी अपने डिसीज़न पे डटे रहते। तो अगर हम सफ़र कर रहे हैं तो ये भी सफ़र करते कि हाँ अगर ये चीज़ें अगर ये भी छोड़ देते तो आखिरकार राशन आ सकता था घर में। और काफ़ी सारी बातें जो है इनके बीच में हो रही हैं, पर मुझे ऐसा लगता है कि जो भी डिसीज़न लिया है वो सही ही लिया है। अरमान के नाक में दम ये लोग कर सकते हैं ना, एक अगर चलो ठीक है इस तरीके से आपका बस नहीं चला है तो अपना दिमाग यूज़ करो, तो दूसरे तरीके से भी आप अरमान के नाक में दम कर सकते हो। वो जो ड्यूटी अलाउड करेगा, वो जो काम बोलेगा, मत करो वो काम, क्यों कर रहे हो वो काम? अगर तुम्हें वो अरमान पसंद नहीं है, अगर तुम्हारे ऊपर चौधरगिरी वो झाड़ेगा तो तुम्हें करने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि तुम उसके नौकर नहीं हो। पर एटलीस्ट राशन तो आया ना घर में, एटलीस्ट तुम्हारे पेट में खाना तो जाएगा ना। एक बार पहले तुम देख चुके हो कि आखिरकार छिलके छिलकों को जो है उतार उतार के तुम उबाल उबाल के खा रहे थे, तुम ड्रम स्टिक का पानी तक पी रहे थे, तो वो वक्त जो है तुमने देख लिया है। मेरे हिसाब से इन्होंने जो डिसीजन लिया है वो सही है, पर अगर अरमान पसंद नहीं है तो अरमान के नाक में अब दम कर सकते हो तुम लोग। आपका क्या कहना है बताइए ज़रूर। मेरा मानना ये है अगर मैं भी वहाँ पर रहती तो यही डिसीज़न ज़रूर लेती, पर अरमान की बैंड जो है मैं बजाती ज़रूर, क्योंकि जब बंदा पावर में होता है तब वो उस वक्त कोई गलती नहीं कर सकता है, वो बहुत शांत रहता है। अब देखेंगे कि अरमान मलिक अपने दिमाग का इस्तेमाल करेंगे या अपनी चौधरगिरी ज़्यादा झाड़ के अपने पैर पे कुल्हाड़ी मारेंगे।